अस्सलामुअलैकुम। आज थ्री मिनट रेसिपी में winter special mix vegetable pulao बना रही हूँ। इसके लिए आलू, मटर, गाजर ये तीन सब्जियाँ चाहिए और चावल जो हैं वो आधे घंटा मैंने भिगो कर रख दिए हैं। इतना सा ginger garlic onion चाहिए जिसको यहाँ मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है। तीनों चीज़ों को चॉप कर लें तो एक ही साथ इसका तड़का लग जाएगा, चाहे बारीक काट लें या चॉपर में इस तरह मैनुअल चॉपर में चॉप कर लें। और cooking oil डालकर इसको तड़का लगाने के लिए रख दिया है और थोड़ा सा नमक डाल दें तो प्याज जल्दी से कैरमलाइज हो जाता है। और ये जो pulao है ये चिकन मसाले से बनेगा। इसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। थ्री मिनट रेसिपी में जल्द ही मैं ये शेयर कर दूँगी दोबारा से। और थोड़े से साबुत मसाले डाले हैं इस हद तक जब ginger garlic onion अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो तो पानी का छींटा लगाएंगे और ये जो chicken masala है यही डालेंगे और कोई चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा स्पाइसी ये pulao अच्छा लगता है तो मिर्चों की, हरी मिर्चों की पेस्ट डाल दी है। एक से दो टमाटर भी यहाँ आप इसमें डाल सकते हैं। पानी का छींटा लगाकर थोड़ा सा मसाले को भूनेंगे और फिर आलू मटर गाजर जो मैंने काट के रखी थी वो इसमें डाल के ज़रा सा मिक्स करना है। और जो चावलों की क्वांटिटी है उसी के अकॉर्डिंग मैंने इसमें पानी डाल दिया है। एक हरी मिर्च काट के डाल दें और जब पानी को बॉयल आएगा तो एक से दो मिनट हमने इसको उबलने देना है ताकि carrot और potatoes जो हैं वो थोड़े गल जाएं। अमूमन तो गल ही जाएंगे, कोई बहुत बड़े साइज़ के नहीं है, लेकिन फिर भी जब दो मिनट पानी उबल जाए तो इसमें चावल जो हैं वो अच्छे से छान कर डाल देंगे। पानी ना हो चावलों में, फिर एक्स्ट्रा पानी हो जाएगा तो चावल जो हैं वो एक्स्ट्रा कुक हो जाएंगे। और चावलों को देखें मैं इस तरह साइड साइड से चम्मच हिलाती जा रही हूँ। मैंने इसमें कोई चीज़ नहीं डाली थी, यानी कि नमक नहीं डाला था, सिर्फ वो मसाला ही डाला था। तो अभी नमक इसमें काफ़ी कम था तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल दें। और ये देखिए बस साइड साइड से ही चावलों को मिक्स करते जाएं तो सारे चावल ही मिक्स हो जाएंगे। गोटा गोलने की ज़रूरत नहीं है, इस स्टेज पर चावल टूट जाते हैं क्योंकि अभी कच्चे हैं, पके होंगे तो शायद नहीं टूटेंगे। और दम देते वक्त इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और 10 से 15 मिनट इसको दम देंगे। और गर्मा गर्म mix vegetable winter special pulao जो है वो धनिया पुदीने की चटनी योगर्ट में डालकर और साथ शामी कबाब हों तो दोपहर का खाना जो है और कुछ नहीं चाहिए। थ्री मिनट रेसिपी आपको अच्छी लग रही है तो उसको लाइक ज़रूर करें तो ही मुझे पता चलेगा। अपना और अपनों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।